नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे प्रेम में या फिर रिलेशनशिप में दो व्यक्ति हैं, पुरुष की यदि मिथुन राशि है और यदि स्त्री की Makar Rashi है तो उनका जो प्रेम है वो किस तरह से आगे बढ़ सकता है। ऐसी कौन सी बातें हैं जिस पर अमल करना ज़्यादा आवश्यक है, ऐसी कौन सी बातें जिस वजह से दोनों जो स्त्री पुरुष है वो परस्पर बंधे हुए रहते हैं, ऐसे कौन सी बातें जिस पर अमल करना चाहिए, ऐसे कौन सी बातें जो कि टालनी चाहिए, अगर बात ब्रेकअप तक पहुंचे तो क्या करना चाहिए, सभी के बारे में डिटेल में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों के स्त्री और पुरुष यदि परस्पर रिलेशनशिप में होंगे तो उनकी जो रिलेशनशिप है वो किस प्रकार से आगे बढ़ सकती है, इस विषय पर वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मिथुन राशि के पुरुष और Makar Rashi की जो स्त्री है उनका जो परस्पर रिलेशनशिप है उसके बारे में। तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे मिथुन राशि के जो पुरुष है उनके जो संपूर्ण व्यक्तित्व होता है वो किस प्रकार का होता है। मिथुन राशि के बारे में अगर कहा जाए तो काल पुरुष की कुंडली में तृतीय भाव में आने वाली यह राशि है, पुरुष राशि है। इस राशि का जो स्वामी है वो बुध है। इस राशि का जो तत्व है वो वायु तत्व है और यह जो राशि है वो द्विस्वभाव की राशि है। सबसे पहले और महत्वपूर्ण बात जो कि मिथुन राशि के जो पुरुष हैं उनमें देखी जा सकती है वो होता है उनका नेचर। काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट नेचर होता है, काफ़ी ज़्यादा नाजुक नेचर होता है और इनकी जो वाणी होती है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखी जाती है, काफ़ी ज़्यादा इमोशनल होते हैं। छोटे बच्चों की तरह इनका जो नेचर है वह देखा जा सकता है। जैसे कि छोटे बच्चे की जो मूड स्विंग है वो काफ़ी ज़्यादा देखी जाती है, मासूमियत उनमें काफ़ी ज़्यादा देखी जाती है। तो यही जो बात है वो मिथुन राशि के पुरुषों में भी देखी जाता है, चाहे वो उम्र में कितने भी बड़े क्यों ना हो, लेकिन मासूमियत वाली जो बात है वो काफ़ी ज़्यादा देखी जा सकती है। उसी प्रकार इनकी जो मूड स्विंग है वो भी काफ़ी ज़्यादा देखे जाते हैं। मतलब एक दिन में ही दो तीन बार तो इनके मूड स्विंग होते हैं और जो मूड स्विंग होते हैं वो छोटे छोटी बातों को लेकर काफ़ी दफ़ा देखे जा सकते हैं। मतलब उन बातों का मूल्य औरों के लिए कुछ नहीं होगा लेकिन इनके लिए काफ़ी ज़्यादा होता है। कभी-कभी छोटी सी बात भी इनके सीधे-सीधे हृदय में लग जाती है। तो यही बात होती है, इस वजह से यह जो व्यक्ति होते हैं उनको थोड़ा सा नर्चर करना पड़ता है, भावुक रूप से इमोशनली वो काफ़ी ज़्यादा अटैच देखे जा सकते हैं। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात रहन सहन के मामले में अगर देखा जाए तो रहन सहन के मामले में बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नहीं रहते। जो भी ट्रेंडिंग फैशन है वो उन्हें पसंद आती है। नॉर्मली इनमें बदलाव की जो भावना होती है वो काफ़ी ज़्यादा देखी जाती है। बदल करने में या फिर बदलाव में काफ़ी ज़्यादा रुचि रखते हैं। फैशन में इनके जो भी चाहत होती है, इनके जो शेड्यूल होता है, इनके जीवन की श्रद्धा होती है, उसमें हमेशा चेंजेस होते रहते हैं और चेंजेस जो होते हैं उसको वह सहन भी काफ़ी अच्छे तरीके से कर लेते हैं। लेकिन इसका जो नेगेटिव एस्पेक्ट है वो उनके करियर में ज़्यादा देखा जा सकता है। इसी वजह से कई प्रकार के करियर जो है वो मिथुन राशि के जो पुरुष है उनमें देखे जा सकते हैं। कंसिस्टेंसी करियर के मामले में एटलीस्ट रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नहीं तो होता क्या है कि बहुत प्रकार के करियर करते हैं लेकिन एक भी करियर में महारत हासिल नहीं कर पाते। बस आपको इसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना होगा। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, जैसे मैंने कहा, कि वाणी इनमें काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है, इनकी ग्रास्पिंग होती है वो बहुत ही अच्छी होती है, इनके पास प्रश्न काफ़ी होते हैं, क्यूरियोसिटी इनमें देखी जाती है। बचपन से ही इस प्रकार का नेचर होने के कारण इनके पास ज्ञान भी काफ़ी होता है। करीबन हर एक विषय के मामले में इनके पास ज्ञान होता है, लेकिन वो जो ज्ञान होता है वो इन डेप्थ देखा नहीं जाता। लेकिन किसी के साथ कम्युनिकेशन करना कम्युनिकेट करने के लिए जो भी ज्ञान चाहिए होता है वो ज्ञान इनमें काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात होती है। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, ऐसे जो व्यक्ति मतलब मिथुन राशि के जो व्यक्ति होते हैं, इनका जनरल मैंने कहा कि काफ़ी अच्छा होता है, वाणी भी काफ़ी अच्छी होती है। कई दफ़ा वाणी की वजह से की वजह से भी सामने वाला जो व्यक्ति है वो हर्ट ना हो, इसी के ऊपर ज़्यादा ध्यान देते हैं। उसी प्रकार थोड़ा सा इनमें कॉन्फिडेंस कम देखा जाता है और इसका जो परिणाम होता है वो इनके डिसीजन पावर में होता है, क्योंकि डिसीजन पावर इनमें थोड़ी सी कम देखी जाती है। किसी भी मसले पर डिसीजन लेना है नहीं लेना है इसी पर अटक जाते हैं और जल्दी से डिसीजन नहीं ले पाते और इसका जो खामियाजा है वो इन्हें इनके करियर में ज़्यादा दिखाई देता है। कई दफ़ा जल्दी से निर्णय नहीं, नहीं लेने के कारण वो करियर में ज़्यादा आगे नहीं बढ़ते बढ़ पाते। इसीलिए जो कॉन्फिडेंस है वो देखना ज़्यादा आवश्यक है। अगर कॉन्फिडेंस आता है तो डिसीजन पावर भी आप में काफ़ी अच्छी आ सकती है और आपके जो करियर में जो बातें हैं वो काफ़ी महत्वपूर्ण देखी जा सकती है। लेकिन इंसानियत का जो मामला है वो इनमें कूट कूट कर भरा होता है। इंसानियत होती है, किसी का भी दुख दर्द ये देख नहीं सकते, जो कि बहुत ही अच्छी बात होती है। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, ऐसे जो व्यक्ति मतलब मिथुन राशि के जो व्यक्ति हैं उनको घूमना फिरना ज़्यादा पसंद आता है, होटलिंग करना, घूमना फिरना, नृत्य नाट्य कला चित्रपट संगीत का जो आकर्षण होता है उनमें काफ़ी अच्छा देखा जाता है। लेकिन घूमने फिरने में भी ये अकेले नहीं जाते, किसी को साथ लेके जाते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात होती है। मतलब जो मैंने शुरुआत में बात कही कि इनमें इंसानियत काफ़ी होती है, इनकी इनकी जो इनका जो पूरा व्यक्तित्व होता है वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव इन्हीं वजह से देखा जा सकता है। इनका जो नेचर होता है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। अब हम चर्चा करेंगे मकर राशि की जो स्त्री है या फिर उनका जो संपूर्ण व्यक्तित्व होता है वो किस प्रकार का होता है। मकर राशि के बारे में अगर कहा जाए तो काल पुरुष की कुंडली में दशम भाव में आने वाली यह राशि है, शनि की राशि है, स्त्री राशि है और इस राशि का जो तत्व है वो पृथ्वी तत्व है और यह जो राशि है चर स्वरूप की राशि है। मकर राशि की जो स्त्री है इनमें इनके बारे में कर्म के को बहुत ही ज़्यादा महत्व देने वाली यह राशि है। बाकी महिलाओं की तरह इस राशि की जो स्त्री है वो अपने रूप रंग पर या फिर बोलने पर ज़्यादा जो समय है वो खर्च नहीं करती। नॉर्मली अमूमन तौर पर हम यही देखते हैं कि जो स्त्री वर्ग होता है वो अपने सौंदर्य के ऊपर या फिर उनको बोलना काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है, लेकिन ये बात नॉर्मली जो मकर राशि की स्त्री है उनमें देखी नहीं जाती। हालांकि जो श्रवण नक्षत्र की जो स्त्री है उनमें ये बात देखी जाएगी क्योंकि उनका सौंदर्य भी काफ़ी अच्छा होता है, लेकिन बचपन से ही कई प्रकार के अनुभव से गुजरने के कारण इनको दुनियादारी जो कहते हैं वो काफ़ी अच्छे तरीके से पता होती है। इसी वजह से पैसे का महत्व भी इन्हें पता होता है, हार्ड वर्किंग किस तरह से करनी चाहिए ये भी इनको पता होता है। कर्म को ज़्यादा तवज्जो देने वाले हैं, इसी वजह से करियर के मामले में बहुत ज़्यादा सीरियस होते हैं। कई घंटों तक काम करने की जो क्षमता होती है वो मकर राशि की जो स्त्री है इनमें देखी जा सकती है। इनका पहला तो बाहर तो पहला इनका जो अरमान होता है वो यही होता है, टारगेट यही होता है कि हम जीवन में काफ़ी अच्छे तरीके से सेटल हो। अगर आप जीवन में काफ़ी अच्छे तरीके से सेटल हो या फिर आपके पास यदि पैसे हो, आपकी जो फाइनेंशियल स्टेटस है वो काफ़ी अच्छे हैं, तो फिर आपका जो जीवन है सरलतम गति से आगे बढ़ सकता है। अब यहाँ पर कई दफ़ा हमें यह भी सुनना देखता पड़ता है या फिर हम देखते भी हैं कई दफ़ा कि जो मकर राशि की जो स्त्री है वो हमेशा काम के पीछे लगे हुए रहते हैं, ज़्यादा बोलती नहीं भी, फिर इनमें इमोशंस कम होते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं, इमोशंस तो होते हैं लेकिन इमोशंस दिखाने का जो जरिया है वो थोड़ा अलग होता है। काफ़ी ज़्यादा मैच्योर्ड होते हैं, मतलब जैसे मैंने कहा कि बचपन से ही कई प्रकार के अनुभव लेने के कारण ये काफ़ी ज़्यादा मैच्योर्ड होते हैं, अपने उम्र से ज़्यादा सोच इनकी देखी जा सकती है। इसी वजह से जब भी रिलेशनशिप में आना चाहते हैं तो बहुत ज़्यादा सोच विचार करके रिलेशनशिप में आते हैं। और दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, पॉजिटिव भी इस राशि की जो स्त्री है वो ज़्यादा देखी नहीं जाती। और कम और मिथुन राशि और मकर राशि के बारे में अगर कहा जाए तो यद्यपि ये जो दोनों राशियां हैं वो षडाष्टक में आती है, लेकिन मकर राशि की जो स्त्री है वो मिथुन राशि के जो पुरुष है उनको काफ़ी अच्छी तरीके से नर्चर कर सकते हैं। उनको पता होता है क्योंकि जो मैंने कहा कि मिथुन राशि के जो पुरुष है उनका जो नेचर होता है छोटे बच्चों की तरह होता है और उसको नर्चर करना, उसे संभालना, ये जो बात है वो मकर राशि की जो स्त्री इन्हें काफ़ी अच्छे तरीके से आता है। तो इसी वजह से ये जो जोड़ा है या फिर ये जो दोनों जो व्यक्ति है, मतलब मिथुन राशि के पुरुष और मकर राशि की जो स्त्री है, इनकी जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छे तरीके से आगे बढ़ सकती है। अब यहाँ पर ऐसी कौन सी बातें हैं जिस पर ध्यान देना आवश्यक है? देखिए, मिथुन राशि की जो पुरुष है, मैंने जैसे कहा कि वो कंसिस्टेंसी इनमें ज़्यादा देखी नहीं जाती, डिसीजन पावर थोड़ी कम होती है और दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण पैसे के प्रति इनकी जो स्पेंडिंग कैपेसिटी है वो भी थोड़ी ज़्यादा देखी। जैसे मैंने कहा कि इनकी जो चाहत होती है, इनकी जो एक्सपेक्टेशन होती है, इनकी जो रुचि होती है वो हमेशा बदलती रहती है। इसी वजह से रुचि में बदल आ जाए तो खर्चे भी ज़्यादा होते हैं, उस प्रकार की जो बातें हैं वो भी खरीदते हैं। और ये जो बात है वो जो मिथुन जो मकर राशि की स्त्री है उनको पसंद नहीं आती। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, मकर राशि की जो स्त्री है वो ज़्यादा बोलती नहीं या फिर इनमें इमोशंस कम है, ऐसे हम जान, जानते हैं या फिर हमें लगता है। अब ये जो बात है वो मिथुन राशि के जो पुरुष है उनको नॉर्मली वो पसंद नहीं थे, क्योंकि वो एक्सपेक्ट करते हैं कि जो स्त्री है उनमें इमोशंस होने चाहिए, बाकी जो या फिर बाकी की जो भी बातें हैं वो भी होनी चाहिए, लेकिन वो बात दिखाई नहीं देते। और थोड़ा सा जो मकर राशि की जो स्त्री है थोड़ी सी डिसिप्लिन रहती है, मतलब काम से काम रखने वाले होते हैं, कर्म के प्रति इनकी जो निष्ठा होती है वह सभी राशियों में सबसे ज़्यादा देखी जाती है। अब ये जो बात है वो मिथुन राशि में नहीं होती है और थोड़े से इनको वो चुभती भी है। तो हालांकि ये जो बात है वो छोटी मोटी है और इससे बहुत बड़े प्रॉब्लम आपके जो रिलेशनशिप है उसमें नहीं आ सकते, लेकिन बातें ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और यहाँ पर मैं एक बात करना चाहूँगा कि जैसे ही मकर राशि की जो स्त्री है वो जैसा आपको मोटिवेट करती है, जिस प्रकार से आपको सलाह देती है, उसी प्रकार से अगर मिथुन राशि के जो पुरुष है वो चले उस सलाह पर, तो उनके जो कमियां हैं वो भरते हुए नजर आएंगी या फिर जीवन में वे भी काफ़ी आगे बढ़ते बढ़ सकेंगे। क्योंकि मिथुन राशि के व्यक्ति के इस पुरुष के बारे में उनका जो करियर है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। पुरुषों के बारे में उनका जो कर्तृत्व है या फिर उनका जो करियर है वो ज़्यादा मायने रखता है। अगर आप करियर में अच्छे तरह से सेटल हो तो फिर पुरुषार्थ आप कर सकते हो और उसी को पुरुषार्थ माना जाता है। तो इन चीज़ों पर अगर आप ध्यान देते हो तो आपकी जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छे तरीके से आगे बढ़ सकती है। इसके विपरीत अगर आपके रिलेशनशिप में कोई प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन आती है तो आपकी जो कुंडली है वो देखनी ज़्यादा आवश्यक होती है, क्योंकि जो राशियाँ होती है सिर्फ और सिर्फ चंद्रमा के ऊपर आधारित होती है। हर एक कुंडली में चंद्रमा के अतिरिक्त बाकी ग्यारह ग्रह होते हैं, वो कौन से राशि नक्षत्र में, कौन से नवमांश में है, उनकी दैनिक गति क्या है, वो सोच समझकर उसके बारे संदर्भ में ज़्यादा मार्गदर्शन किया जा सकता है। तो दोस्तों ये था रिलेशनशिप में या फिर प्रेम में मिथुन राशि के पुरुष और मकर राशि की जो स्त्री है उनकी जो रिलेशनशिप है वो किस तरह से आगे बढ़ सकती है, इस विषय पर चर्चा। आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।